और कोरोना ने बीते साल के सभी तीज त्योहार, उत्सव, महोत्सव और धार्मिक आयोजनों की रंगत फीकी कर दी। वहीं कोरोना का असर 12 साल में एक बार आने वाले कुंभ पर भी पड़ता हुआ दिख रहा है। सरकार एहतियात के तौर पर कुंभ की मियाद कम करने पर विचार कर रही है, तो वहीं अब तक कुंभ के लिए नोटिफिकेशन भी जारी नहीं हुआ है। दरअसल कोरोना ने पहले ही सभी तरह के काम धंधों को चौपट कर दिया, वहीं कुंभ के आस लगाए व्यापारी जो है वो नोटिफिकेशन जारी ना होने से निराश दिखाई दे रहे हैं। इसी बीच व्यापार मंडल ने haridwar में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर नाराजगी जाहिर की है। व्यापार मंडल ने सरकार से जल्द से जल्द नोटिफिकेशन जारी करने की मांग की। इस दौरान मंडल के अध्यक्ष ने मकर संक्रांति के स्नान के लिए एसओपी जारी होने पर भी नाराजगी जताई है, जिसके तहत दूसरे राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं को haridwar में प्रवेश करने से पहले कोरोना रिपोर्ट पेश करनी होगी। उन्होंने मकर संक्रांति के दिन ललतारो पुल से हरकी पैड़ी तक शाही यात्रा निकालने की बात कही है।
कुंभ हमेशा से एक जनवरी को सरकार द्वारा नोटिफिकेशन किया जाता था। इस बार सरकार ने अभी तक नोटिफिकेशन नहीं किया है और सरकार अभी भी ये कह रही है कि मार्च में करेंगे, लेकिन उसकी भी अभी कोई सीमा नहीं बताई जा रही, कोई डेट तय नहीं है, डेडलाइन अभी कोई तय नहीं की है उन्होंने। तो हमने कहा है कि अक्टूबर 2020 से आज तक व्यापार टूटा हुआ है haridwar का। कोरोना सीजन ऑफ कावड़, सारी यात्राएं फेल हुई, सारी यात्राओं पर प्रतिबंध लगा दिए, छोटे-छोटे स्थानों पर भी अ, सीमाएं सील की गई हैं। अब सरकार द्वारा नोटिफिकेशन ना जारी करना व्यापारियों की आर्थिक स्थिति को बहुत डामाडोल करने वाला है, जो कि पहले से ही टूटी हुई है। देश में चुनाव होते हैं, देश में रे-, रैलियां होती है। haridwar में जब किसी पार्टी के बड़े नेता, राष्ट्रीय नेता आते हैं तो हजारों लाखों लोगों की भीड़ हो जाती है।